नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको ब्लड प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या कम होने की स्थिति को थ्रोम्बोसाइटोपेनिया के नाम से जाना जाता है। एक स्वस्थ व्यक्ति में सामान्य प्लेटलेट ब्लड काउंट में 150,000 से 450,000 प्रति माइक्रोलीटर होते हैं, लेकिन जब यह काउंट 150,000 प्रति माइक्रोलीटर से नीचे चला जाए तो इसे लो प्लेटलेट्स माना जाता है। लेकिन दोस्तों, बिल्कुल भी घबराएं नहीं, क्योंकि कुछ आहारों की मदद से ब्लड प्लेटलेट्स को प्राकृतिक रूप से बढ़ाया जा सकता है। तो आज हम आपको उन्हीं में से कुछ प्राकृतिक उपचारों के बारे में जानकारी देंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। गिलोय का जूस प्लेटलेट्स को बढ़ाने का सर्वोत्तम उपचार माना जाता है। इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत होती है। इसके लिए दो चुटकी गिलोय के सत्व को एक चम्मच शहद के साथ दिन में दो बार लीजिए या फिर गिलोय की डंडी को रात भर पानी में भिगोकर सुबह उसका छना हुआ पानी पी लीजिए। इससे ब्लड में प्लेटलेट्स बढ़ने लगेंगे। चुकंदर प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट और हेमोस्टेटिक गुणों से भरपूर होता है। अगर दो से तीन चम्मच चुकंदर के रस को एक गिलास गाजर के रस में मिलाकर पिया जाए तो ब्लड प्लेटलेट्स तेजी से बढ़ने लगते हैं। पपीते का फल और पत्तियां दोनों ही प्लेटलेट्स को बढ़ाने में मददगार होता है। डेंगू बुखार में गिरने वाले प्लेटलेट्स को पपीते के पत्ते के रस के सेवन से तेजी से बढ़ाया जा सकता है। आप चाहें तो पपीते की पत्तियों को चाय की तरह भी पानी में उबालकर पी सकते हैं, इससे भी आपको फायदा होगा। इसके लिए आप पालक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दो कप पानी में चार से पाँच ताज़े पालक के पत्तों को डालकर कुछ मिनट के लिए इसे उबाल लीजिए। इसे ठंडा होने के लिए रख दें, फिर इसमें आधा लीटर टमाटर भी मिला लीजिए। इस मिश्रण को दिन में तीन बार पीने से आपको फायदा होगा। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।